हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 histography इतिहास लेखन का सेकंड क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने वाले हैं, जो है दिसंबर 2019 का। इससे पहले हमने जो फर्स्ट क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया था वो हमने फरवरी 2021 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया था। दोस्तों दोस्तों ये क्वेश्चन पेपर जो है दो हज़ार उन्नीस उन्नीस वाला, ये ऑनलाइन अवेलेबल नहीं था, ऑनलाइन किसी भी साइट पर मिल नहीं रहा था, जिसके कारण से हमने बाहर से जो आप सपोर्टिंग मटेरियल खरीदते हो, जो बुक खरीदते हो, उस बुक से इसको स्कैन करके आपके सामने लेकर आए और उसके थ्रू हम पढ़ने वाले हैं। इसमें कई क्वेश्चंस के आंसर भी दिए हुए हैं पहले से ही, बट मैं ट्राई करूँगा आपको अच्छे से अच्छे इसको समझा सकूँ और आपको अच्छे से समझ में आए ये वाला क्वेश्चन पेपर। और जिस स्टूडेंट ने ये क्वेश्चन पेपर पीडीएफ बनाकर मुझे दिया, thank you so much for that student also. चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको क्वेश्चन का पैटर्न बताऊं क्या है, तो नॉर्मली सेम पैटर्न है, कोई अलग नहीं है, चीज़ें वही हैं, बस ये थोड़ा सा फॉर्मेट अलग है, ठीक है। उसी क्वेश्चन को यहाँ पे थोड़ा फॉर्मेट चेंज करके यहाँ पर डाला हुआ है, ठीक है। MHI-03 histography का पेपर है, तीन घंटे का टाइम है टोटल, और सौ नंबर का पेपर आता है। तीन घंटे का टाइम होता है, सौ नंबर का पेपर आता है, और हर एक क्वेश्चन की वैल्यू तो बीस नंबर होती है। सबसे पहले क्वेश्चन की मैं बात करूँ तो दो पार्ट में बटा होता है, भाग एक और भाग दो, ठीक है। और कुल मिलाकर पांच क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करने होते हैं। इस तरह से नॉर्मली पैटर्न है, ठीक है, समझ में आता है। वापस से हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं कि पहला क्वेश्चन हमारा कहता क्या है। तो पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है, वस्तुपरकता क्या है। वस्तुपरकता और व्याख्या के बीच में संबंध की व्याख्या कीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन आ जाता है, वस्तुपरकता व्याख्या क्या है, ऐसा करके क्वेश्चन पूरा है। और दोस्तों, ये जो वस्तुपरकता वाला टॉपिक है, इसके ऊपर तो मैंने अलग से भी एक MHI-03 का फर्स्ट टॉपिक करवाया है, ठीक है, जिसको अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो वो भी देखिएगा, जिससे आपको वो भी चीज़ें समझ में आए, क्योंकि उसमें बहुत विस्तार में मैंने वस्तुपरकता बता रखा है। चलिए हम अपना क्वेश्चन का आंसर देखते हैं, क्या लिखोगे आप वस्तुपरकता के अंदर में। तो यहाँ पे कहते हैं, जब अतीत की किसी घटना को इतिहासकार द्वारा यथार्थ रूप में प्रस्तुत किया जाता है तो ऐसे वर्णन को हम वस्तुपरकता की श्रेणी में रखते हैं। मतलब ऐसा कोई घटना जो जिस प्रकार से घटा है वो उसी प्रकार से दिखाया गया हो इतिहासकार के द्वारा, उसी तरीके से प्रस्तुत किया गया हो, तो उसे हम वस्तुपरकता कहते हैं। बिना छेड़छाड़ के, बिना नमक मिर्च मसाला के जो प्रस्तुत करते हैं ना वो। जैसे आज के समय में न्यूज़पेपर वाले क्या करते हैं या न्यूज़ चैनल वाले क्या करते हैं, उसमें कुछ भी घटना घटती है तो उसमें मिर्च नमक मसाला पूरा अच्छा से लगाकर अपना टीआरपी बढ़ाने के हिसाब से उसको बनाकर फिर प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। पर इतिहासकार ये नहीं करता, ठीक है, वही वस्तुपरकता कहलाता है इतिहास के अंदर में, ठीक है, समझ में आता है। सिंपल सा डेफिनेशन था। आगे मैं बात करूँ इसी के अंदर में तो कहते हैं कि वस्तुपरकता में यह भी ध्यान रखा जाता है कि तथ्य को किसी किस तरह से रखा गया है। इतिहासकार है, जो तथ्य हैं, जो प्रूफ है, जो प्रमाण है, उसका उपयोग किस प्रकार से करता है, ये भी ध्यान वो रखता है, ठीक है। तो इस तरह से हम वस्तुपरकता की बात करते हैं।
ठीक है, आगे मैं बात करूँ दोस्तों यहाँ पर तो वस्तुपरकता के अंदर में कहा जाता है कि इतिहासकार निष्पक्ष होना चाहिए। ठीक है, वो किसी का पक्ष ना ले भाई, निष्पक्ष होना चाहिए। निष्पक्ष होगा तभी तो वो सही फैसला कर पाएगा, नहीं तो वो तो किसी जो भी घटना है उस पर सही तरीके से दिखाई नहीं पाएगा। निष्पक्ष होना चाहिए, ये भी माना जाता है। और वो अपनी निजी धारणाओं को छोड़कर, जो उसका पर्सनल थिंकिंग है ना, उसकी जो पर्सनल लाइफ है, पर्सनल थिंकिंग है, उसको छोड़कर परमाणु का साथ देकर, परमाणु की सत्यता की जांच कर कर, ठीक है, उस पर विश्वास करना चाहिए, ये कहा जाता है वस्तुपरकता के अंदर में। यहाँ पे एक इतिहासकार भी आते हैं जिनका नाम मैं बात बोलूँ तो पीटर नेविक। ठीक है, पीटर नेविक। ठीक है, तो पीटर नेविक भी आते हैं। पीटर नेविक कहते हैं कि इतिहासकार को तटस्थ रहना चाहिए। तटस्थ मतलब क्या, एक किनारे पे खड़े होकर देखना चाहिए। जैसे दो नदियां मिल रही हैं, आप उस किनारे पे खड़े होकर देखो कि क्या हो रहा है। ऐसा नहीं कि आप एक नदी की बहाव में बहो। ठीक है, तो तटस्थ होना चाहिए, दूर से खड़ा होकर देखे कि चीज़ें किस प्रकार से हैं। निष्पक्ष होना चाहिए, जो किसी का पक्ष ना ले, निष्पक्ष हो। ठीक है, और न्यायाधीश के भांति हो, जज की तरह हो कि जज क्या करता है, दोनों की स्टेटमेंट्स को सुनता है, दोनों के प्रमाण साक्ष्य को देखता है, प्रूफ को देखता है, सबूतों को देखता है, उसके बाद फैसला सुनाता है कौन गुनहगार है, कौन दोषी है, कौन क्या है, उसके हिसाब से वो फैसला सुनाता है। तो इस तरह से पीटर नेविक कहते हैं। पीटर नेविक साथ साथ में ये भी कहते हैं कि एक इतिहासकार को कभी भी वकील या फिर प्रचारक की भूमिका नहीं निभानी चाहिए। ठीक है, नॉर्मली अगर वो प्रचारक की भूमिका निभा रहा था, प्रचारक जैसे मान लो एक पॉलिटिकल पार्टी है और पॉलिटिकल पार्टी ने किसी को हायर किया कि आपको मेरे लिए प्रचार करना है, और जिसको हायर किया गया प्रचार करने के लिए वो जानता है कि ये बंदा निहायत ही घटिया आदमी है, पर फिर भी वो उसके लिए अच्छा ही बोलेगा क्योंकि उसने प्रचार करने के लिए हायर किया है। ठीक है, उसी तरह वकील है, वकील के पास जाओ, वकील को बोलो मेरा केस लड़ लो, आप भले ही दोषी हो, वकील को पता हो, फिर भी वकील आपका केस लड़ेगा। ठीक है, तो ये इतिहासकार के अंदर में नहीं होना चाहिए, पीटर नेविक यहाँ पे ये कहते हैं। साथ साथ में कहते हैं कि पश्चिमी इतिहास लेखन की जो परंपरा रही है उसमें वस्तुपरकता को एक महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। ठीक है, पश्चिमी इतिहास लेखन के अंदर में वस्तुपरकता को तथ्यात्मक मानते हैं। ठीक है, मतलब इंपॉर्टेंट है, उसका फैक्ट है एक्चुअली, उसको माना जाता है। ठीक है, जबकि कई दार्शनिकों द्वारा उसको व्यर्थ बताया गया कि वस्तुपरकता क्या है, व्यर्थ है, फिर भी उनके अधिकांश लेखन के अंदर में यह धारणा रहती है कि मतलब इस धारणा को रखकर बनाया गया है कि वस्तुपरकता किस प्रकार से होनी चाहिए, वस्तुपरकता को किस प्रकार से प्रस्तुत किया जाना चाहिए, इसके हिसाब से पश्चिमी इतिहास लेखन के अंदर में हमें चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। साथ साथ के अंदर में दोस्तों यहाँ पे मैं बात करूँ तो समाज के अंदर में तीन अवस्थाएं होती हैं कि कोई भी घटना घट रही है। ठीक है, तो वहाँ पे तीन अवस्थाओं के रूप में वस्तुपरकता को दिखाता है, जिसमें प्रथम, द्वितीय, तृतीय अवस्था की बात करते हैं। प्रथम अवस्था में हम मानते हैं कि कोई भी घटना दैवीय शक्ति है। सेकंड घटना के अंदर में हम मानते हैं कि मानव मन का मतलब किशोर अवस्था में है, और जो भी घटना घटी है उसके अंदर में किसी न किसी तरह अद्वितीय शक्ति का उपयोग है, रहस्यमयी शक्ति प्रक्रिया का उपयोग हुआ है, ठीक है। और तीसरी तृतीय घटना जो होती है, ठीक है, और उस घटना के अंदर में मानते हैं हम कि जो भी घटना घटा है इसको हमें अवलोकन करने की जरूरत है, ठीक है, जांच पड़ताल करने की जरूरत है, तब हम किसी निष्कर्ष पे पहुंचेंगे। ये जो तीनों स्थिति मैं बता रहा हूँ, तीनों अवस्था बता रहा हूँ, ये प्रत्यक्षवाद इतिहास का भी अवस्था है, ठीक है। आगे जब मैं आपको एक पर्टिकुलर टॉपिक कराऊंगा तो उसमें प्रत्यक्षवाद एक टॉपिक है जो इंपॉर्टेंट रहेगा, वो मैं आपको वहाँ पे कराऊंगा, तब वो तीनों जो ये स्टेप्स मैंने बताए, अवस्थाएं बताएं, वो समझ में आएगा। पर वस्तुपरकता में भी हम इन तीनों अवस्थाओं को दिखाते हैं कंपैरिजन करने के लिए, प्रत्यक्षवाद और वस्तुपरकता के अंदर में, ठीक है दोस्तों, समझ में आता है आपको। आगे मैं बात करूं यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन के बारे में। सेकंड क्वेश्चन हमारा कहता है कि पश्चिमी पश्च प्राचीन भारत सॉरी प्राचीन भारत में इतिहास लेखन की परंपराओं पर टिप्पणी कीजिए। मतलब प्राचीन भारत के अंदर में इतिहास लेखन किस प्रकार से लिखा जाता था। तो दोस्तों दोस्तों सबसे पहले मैं बात करूं प्राचीन भारत के इतिहास लेखन की बात करोगे तो कई सारे प्रमाण हैं जिसके अंदर में पता चलता है कि ये सोर्सों के थ्रू प्राचीन भारत में इस तरह का इतिहास होता था। पर सबसे पहले हम कुछ अपनी भारतीय चीज़ों के बारे में बात करें। सबसे पहले तो भारतीय एक टाइम पीरियड को बांटते हैं, ठीक है, जैसे मौर्य काल से लेकर पूरा आगे तक का हम देखते हैं पहले, बाद में हम पीछे का देखेंगे, ठीक है। तो मौर्य काल से पहले का जो टाइम पीरियड, अगर आप मौर्य काल की जानकारी लेना चाहते हो, ठीक है, नॉर्मली तो मौर्य काल की जानकारी का सबसे बड़ा स्रोत के तौर पर आर्यभट्ट के द्वारा आर्यभट्ट के द्वारा लिखी गई जो पुस्तक थी अर्थशास्त्र, वो मिल जाती है अगर आपको मौर्य काल की जानकारी लेना है तो, ठीक है। या फिर मेगस्थनीज के द्वारा लिखी हुई इंडिका। पर हम बात करें भारतीयों के द्वारा लिखी गई एक टिप्पणी, मतलब भारतीय इतिहास लेखन के अंदर में जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। तो मौर्य काल के अंदर में अर्थशास्त्र आ गई, इंडिका आ गई, ठीक है, जिससे हमें मौर्य काल की जानकारी मिलती है। मौर्य काल के अंदर में ही जैन धर्म, ठीक है, जैन धर्म बौद्ध धर्म का बहुत ज़्यादा उद्भव रहता है, ठीक है। तो इनके ग्रंथों के थ्रू भी हमें मौर्य काल की जानकारी मिलती है। जैसे जैन बौद्ध धर्म के अंदर में ग्रंथ है सूत्र पिटक, त्रिपिटक, विनय पिटक, इन सभी पुस्तकों के अंदर में मौर्य काल की संरचना के बारे में हमें पता चलता है कि किस प्रकार का संरचना था। उसी के साथ साथ जैन ग्रंथों के अंदर में मगध, सातवाहन, शंख, गुप्त का संयुक्त, ठीक है, इन सभी जगहों के बारे में हमें पता चलता है। इन सभी जगहों की राजनीतिक व्यवस्था, प्रशासनिक व्यवस्थाओं के बारे में पता चलता है किस प्रकार से था, इनका जैन साहित्यों के अंदर में वर्णन किया गया है, ठीक है। उसी तरह से जो अर्थशास्त्र जो चाणक्य है वो कृषि पर आधारित थी, राजनीतिक व्यवस्था पर आधारित थी। तो अलग-अलग जगह का उनका स्ट्रक्चर किस तरह का था, पॉलिटिकली, सोशली, पूरा मौर्य साम्राज्य की व्यवस्था को हमें यहाँ पे बताता है, ठीक है। तो ये मतलब एक भारतीय इतिहास लेखन का ये चीज़ हो गया जब हम मौर्य काल की बात करते हैं। मौर्य काल से जब आप आगे बढ़ोगे, ठीक है, तो दक्षिण भारत में भी कई सारे इतिहास देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। जैसे मुद्रा राक्षस हो गया, जिसे मुद्रा राक्षस के अंदर में तो आपको पूरा विशाखा दत्त द्वारा रचा गया मुद्रा राक्षस।
जिसके अंदर में आपको चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य से जुड़ी हुई सारी बातें आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। और भी भारतीय इतिहास के अंदर में इस टाइम पीरियड के अंदर में कई सारे इतिहास लिखे गए। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, मौर्य काल के अंदर में आते हैं। तो मौर्य काल, ओ, मौर्य काल कह रहा हूँ, मुगल काल के अंदर में आते हैं दोस्तों, सॉरी। मुगल काल के अंदर में जब आओ, आओगे तो मुगल काल के अंदर में इस तरीके से दिखाया गया कि जो भारतीय लोग थे उनको इतिहास के बारे में जानकारी नहीं थी, उन्हें इतिहास लिखने नहीं आता था, वो उनको इतिहास के बारे में कुछ नहीं पता था, ये पता मानते थे। मौर्य काल के अंदर में अल बरूनी एक इतिहासकार के तौर पे देखे गए, एक, एक लेखक के तौर पे देखे गए। अल बरूनी, अल बरूनी ने क्या कहा? अल बरूनी का मानना था, जिन्होंने तहकीक हिंद करके बुक लिखी थी, अल बरूनी का मानना था कि अगर भारतीयों, जो भारतीय कला है ना, लेखन कला है, वो अभिन्न है, उनको आता ही नहीं था लिखना पढ़ना, और उन्हें अगर किसी चीज़ के बारे में पूछो, ठीक है, उनके एग्जैक्ट डेट के बारे में पूछो, तो वो कहानियाँ बनाते थे, ठीक है, वो मनगढ़ंत कहानियाँ, नाटक इनके बारे में बात करते थे, और वो एग्जैक्ट डेटों के बारे में नहीं बात करते थे कि कब हुआ कैसे हुआ। वो कहानियों में विश्वास करते थे, ठीक है, उनको कुछ नहीं पता था, वो अभिन्न थे, उनको लेखन कला नहीं थी उनके पास। इस तरह से अल बरूनी ने भारतीयों को लेकर बोला है। बट अब रियलिटी क्या है उसके बारे में मैं बात करूं तो भारत के अंदर में, प्राचीन भारत की जब हम बात करते हैं तो उसके अंदर में अनेक धार्मिक ग्रंथ मिले हैं, जिसमें प्रमुख तौर पे हम बात करें तो रामायण, महाभारत, वैदिक साहित्य, ये सारे आते हैं, ठीक है। वेदों की कुल संख्या चार है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अर्थवेद। इन चारों वेदों के अंदर में समस्त, समस्त सृष्टि का पूरा सार दिया गया है कि सृष्टि चलती किस तरह से है, पूरा संसार किस तरह से रूल रेगुलेट होता है, वो उसका पूरा वर्णन दिया गया है। उसके बाद ऋग्वेद संहिता के अंदर में वेदों में सबसे प्राचीन ग्रंथ माना जाता है। ऋग्वेद संहिता जो है सबसे प्राचीन ग्रंथों में से एक ग्रंथ माना जाता है। वैदिक साहित्य के जो मतलब उसके अंदर सूत्र कला की रचना की गई है, वैदिक साहित्य के अंदर में सूत्र साहित्य की रचना की गई है। और टोटल जो सूत्र होते हैं वो तीन सूत्र होते हैं, गृह सूत्र, वैदिक साहित्यों के अंदर में सूत्र की रचना की गई है और तीन तरह के सूत्र होते हैं, कौन कौन से, तो गृह सूत्र, कल्प सूत्र और धर्म सूत्र। ठीक है, ये वीडियो लेक्चर बेस है दोस्तों, तो ध्यान से सुनिएगा क्योंकि आ, अपने हिंद, हिंदू सभ्यता के बारे में बात कर रहे हैं जो इतना खास है, जो हमें दिखाया गया है आज तक कि है ही नहीं। ठीक है, सोचो मुगल काल के अंदर में अलबरूनी और पता नहीं कितने लेखक आए, अंग्रेज भी आए, सबने ये देखकर चला या फिर ये हमें बताने की कोशिश की कि ये चीज़ है ही नहीं, उन्होंने प्रिडिक्ट ही नहीं किया कि है। तो वो मैं बता रहा हूँ आपको कि क्या खासियत है। ठीक है, इसमें भी वही दे रखा है आपके, ये आप देख रहे होगे ना पीडीएफ, इसके अंदर में भी वही चीज़ें दे रखा है जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो वैदिक साहित्य के अंदर में चार वेद आ गए, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अर्थवेद। इनमें सबसे बड़ा वेद था यजुर्वेद, ऋग्वेद।
उसके बाद इन वेद वैदिक साहित्यों को सूत्रों में विभाजित किया गया था, ठीक है, सूत्र भी रचे गए थे इनके ऊपर में। तो इसके अंदर में तीन सूत्र प्रमुख सूत्र थे, गृह सूत्र, ठीक है, जिसके अंदर में घर गृहस्थी के बारे में जानकारी था, कल्प सूत्र और धर्म सूत्र। धर्म सूत्र के अंदर में धर्म के रिलेटेड जो भी यज्ञ वज्ञ होते थे उनके रिलेटेड उसमें जानकारी थे, ठीक है। उसके बाद हम बात करें रामायण और महाभारत, भारत के सबसे प्राचीनतम ग्रंथों में से एक माने जाते हैं, ठीक है। और वाल्मीकि द्वारा रचित रामायण सात खंडों में विभाजित है, जो बाल आपने टीवी पे देखा होगा लॉकडाउन के अंदर में। सात खंड कौन कौन से हैं? तो बाल कांड, अयोध्या कांड, अरक कांड, अरकन्य कांड, ठीक है, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, युद्ध कांड और उत्तर कांड। इस तरह से सात कांडों में, सात पार्ट्स में उसको विभाजित किया गया है। पूरे राम जी का जो जीवन काल है वो सात कांडों में। जैसे पहले यहाँ पे हम कहते हैं बाल कांड, जैसे राम जी का जब जन्म हुआ तो बाल कांड, बाल का पूरा उनका बालपन का जो रहा वो अयोध्या के अंदर में वो बड़े खेले कूदे, वो तो अयोध्या कांड में आ गया, ठीक है। किष्किंधा कांड में जब वो किष्किंधा जाते हैं तब, और युद्ध कांड में जब वो युद्ध कर रहे हैं, उत्तरकांड में उनके बच्चों का जो पूरा दिखाया गया तो वो उत्तरकांड। तो सात कांडों में, सात कांड में पूरा मतलब रामायण को दर्शाया गया है, ठीक है, यहाँ पे वाल्मीकि रामायण के अंदर में। पुराणों के हमारे पास पुराण भी हैं, तो पुराणों की संख्या कुल 18 पुराण है हमारे पास। कौन कौन से 18 पुराण हैं? तो ब्रह्म पुराण, पद्म पुराण, विष्णु पुराण, वायु पुराण, भगवत पुराण, नारदीय पुराण, मार्कंडेय पुराण, अग्नि पुराण, भविष्य पुराण, ब्रह्मदेत पुराण, लिंग पुराण, वराह पुराण, सुकंद पुराण, कर्म पुराण, मत्स्य पुराण, गरुड़ पुराण और ब्रह्म पुराण। ये टोटल 18 पुराण हमारे पास है, ठीक है, जिनके बारे में आपको जानकारी शायद नहीं होगा, पर ये सारे पुराण हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर आप हम बौद्धिक ग्रंथों की बात करें, बौद्धिक ग्रंथ कौन कौन से, तो जैन ग्रंथ हो गए, जैन धर्म के जो भी ग्रंथ रहे, बौद्ध धर्म के जो भी ग्रंथ रहे, तो इस टाइम पीरियड के अंदर में उनके जो अनुयायी थे उनके द्वारा बहुत सारे ग्रंथ लिखे गए और उन ग्रंथों के आधार पर भी हमें भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से मैंने आपको भारतीय हिस्ट्री बताया, जो जो मुगल कालीन सभ्यता के टाइम पे और औपनिवेशिक टाइम पीरियड पे हमें ये बताया गया कि हमारी जो सभ्यता है वो है ही नहीं है, ठीक है, वो एग्जिस्ट नहीं करती है, इस तरह से हमें दिखाया गया, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री आपका कहता है, पहले आ जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री कहाँ पर है, ये रहा। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है कि मुगल शासक के अंतर्गत इंडो फारसी इतिहास लेखन की जो परंपरा रही है, मतलब उनकी विशिष्ट मुख्य विशेषताओं पर चर्चा करना है मुगल इतिहास लेखन की, कि किस तरह से मुगल काल के अंदर में इतिहास लिखा गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अब मैं इसकी बात करूं मुगल कालीन इतिहास लेखन की, तो मुगल कालीन इतिहास लेखन मतलब इतिहासकारों द्वारा लिखा गया, सरकारी इतिहासकारों द्वारा मेनली इनका पूरा इतिहास लिखा गया। इनके इतिहास लेखन की जो प्रथा थी वहाँ पर राजाओं द्वारा इतिहासकारों को नियुक्त करने की सभ्यता चली, एक तरह से पूरा परंपरा चली, ठीक है। जो भी राजा बना उसने क्या किया, एक इतिहासकार को अपॉइंट किया कि तुम मेरे बारे में लिखोगे ऐसा करके, ठीक है। और ये परंपरा बाबर से लेकर औरंगजेब तक पूरा कायम रहा। बाबर 1526 में लोदी वंश के शासक जो होते हैं इब्राहिम लोदी, उसको हराकर, ठीक है, दिल्ली का सुल्तान बनता है। और बाबर खुद भी एक लेखक था, ठीक है, और वहां से ही ये पूरा परंपरा शुरुआत हो जाती है लिखने की। अब देखो मुगल काल के अंदर में जब ये परंपरा शुरुआत हो गया तो सबसे पहले बाबर द्वारा तुजके बाबरी लिखी गई, ठीक है, तुजके बाबरी या बाबरनामा लिखा गया, जो बाबर के खुद भी एक लेखक था उसमें लिखा गया। इसमें तैमूर के शासन से लेकर भारत के जनजीवन और भारतीय संस्कृति के विषय में लिखा गया। इसमें भारतीय लेख जो शासक थे उनको विश्वासघाती बाबर ने बोला कि जो भारतीय शासक है वो क्या सारे विश्वासघाती हैं, ठीक है। बट रियलिटी की अगर आप बात करोगे तो मुगल शासन को जब आप पढ़ोगे, मुगल शासकों को पढ़ोगे या मुगलों के पूरा देखोगे तो आपको ये पता चलेगा कि जितने भी मुगल का शासक आए ऑलमोस्ट सारे विश्वासघाती थे जिनके ऊपर बिलीव नहीं किया जा सकता था। पर बाबर ने यहाँ पर उल्टा भारतीय शासकों को विश्वासघाती बताया। यहाँ पे एक और यहाँ पे नजरिया हो सकता है, भारतीय जो शासक थे एक शासक दूसरे शासक के प्रति भी विश्वासघातक घातक है, ये भी यहाँ पर बताया गया है, ठीक है, समझ में आता है। मुगल शासक के प्रति तो है ये विश्वासघातक, इसने तो बोला ही है, पर साथ साथ एक शासक दूसरे शासक के प्रति भी विश्वासघाती है, ये यहाँ पर बताया गया है। बाबर ने भारतीय की अर्थव्यवस्था, भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में बताया, उनकी समानता, समृद्धि के बारे में बताया कि किस तरह से वो समृद्ध थे, कितना शक्तिशाली थे, इसके बारे में भी उन्होंने डिफाइन किया है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे अकबर काल की शुरुआत होती है, तो अकबर काल में भी बहुत सारे महत्वपूर्ण बदलाव होते हैं। अकबर बोलता है कि भाई देखो, बाकी सबने तो क्या किया, अपना अपना लिखा, अब आप क्या करो, मेरे पूरे जीवन काल का लिखो। पूरे जीवन काल का कहने का मतलब क्या, पैगंबर से शुरू करो, ठीक है, ये लिखना, पैगंबर से शुरू करो, मोहम्मद पैगंबर जो उनके हैं हेड हैं, पैगंबर से शुरू करो और पूरे अकबर जीवन काल का ना अब वर्णन लिखो, बुक लिखो, इस तरह से कहा गया। जिसके लिए बुक का नाम उन्होंने लिखा तारीख, तारीख ए इल्फी करके नाम दिया गया अकबर के द्वारा, जिसके लिए एक विधानसभा का गठन किया गया, परिषद का गठन किया, जिसमें सात विद्वानों को अलग अलग जगह से लाया गया इस पुस्तक को लिखने के लिए, ठीक है। और उसके साथ साथ दो बेगमों को भी बुक लिखने के लिए इजाजत दी गई अकबर के द्वारा, जिसमें बेगम वाजियत पहली थी, जिनके द्वारा तजरीकात ई हुमायूं लिखा गया। हुमायूं के ऊपर पूरा ये बुक था, ठीक है, हुमायूं के पूरे जीवन काल के अंदर में किस तरह से आया, किस तरह से पूरा शासन किया, वो हुमायूं के जीवन काल के ऊपर बेस्ड था। दूसरी बेगम थी जौहर आफ्ताबी। जौहर आफ्ताबी के बाद आफ्ताबी के द्वारा लिखा गया तजकिरियात उल वकियात, ठीक है। तो इस तरह से इनकी बुक लिखी गई। दोस्तों ये सारी बुक्स हैं उर्दू में नहीं है, ठीक है, तो थोड़ा सा अपना ध्यान से एक बार दोबारा से रीड आउट कर लीजिएगा, ठीक है, जिससे समझ में आए। और इससे पहले ही मैं ये वाला वीडियो ना डाल चुका हूँ, जो लास्ट क्वेश्चन पेपर था उनमें भी ये सारे क्वेश्चन रिपीटेड है, सिर्फ एक दो क्वेश्चन को छोड़कर बाकी सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं, तो वहाँ पे भी आपको अच्छे से मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब्दुल फजल को भी अकबर ने दोबारा अपॉइंट किया, क्योंकि इस बुक से वो सेटिस्फाई नहीं था, जो ये लिखा गया ना तारीख इल्फी लिखा गया, उन सभी बुकों से ये सेटिस्फाई नहीं था। उसके लिए दोबारा अब्दुल अबुल फजल को अपॉइंट किया गया। अबुल फजल फजल को कहा गया कि आप बाबर से लेकर मेरे तक का पूरा इतिहास लिखो, ठीक है। और अबुल फजल ने इसको पूरा करने में सात साल लगाए और उसके बाद जो बुक निकल कर आती है आईने अकबरी या फिर बाबर अकबरनामा सामने निकल कर आती है और ये अबुल फजल के द्वारा लिखा गया। उसी तरीके से अलग अलग जो भी शासक आया, चाहे जहांगीर आया चाहे औरंगजेब आया, उन्होंने भी अपना अपना इतिहास लिखवाया, ठीक है। शाहजहां आए तो शाहजहां नामा लिखवाया, जहांगीर आया तो जहांगीर ने जब्दुल्लाह तारीख लिखवाया, ठीक है। जहांगीर एक मतलब उसमें पूरा जहांगीर के बारे में लिखा गया, तारीख खान ए जहानवी ऐसा करके लिखा हुआ एक और बुक जहांगीर ने लिखवाया। उसी तरह से जब औरंगजेब आया तो गंज ए बदबूदी ऐसा करके औरंगजेब के द्वारा बुक लिखाया गया, जिसके अंदर में कृषि व्यवस्था और उसकी पूरी और पूरी जानकारी उसके अंदर में दी गई, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन का आप आंसर अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है आधुनिक आधुनिक इतिहास लेखन में लियोपोल्ड रानके, ठीक है, उनके योगदान का समीक्षा कीजिए। लियोपोल्ड रानके के बारे में मैंने स्पेशल से वीडियो बनाया था, उससे भी आप हेल्प ले सकते हो, जिससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा अगर वहाँ पे जाके आप देखते हो। नहीं तो लास्ट क्वेश्चन पेपर था, उसके अंदर में भी पहला क्वेश्चन पेपर लियोपोल्ड रानके के बेस्ड ही था, तो आप उसको भी देख सकते हो। दोस्तों लियोपोल्ड रानके हैं कौन, सबसे पहले मैं बात करूँ तो इनको अनुभववाद का जो इतिहास लेखन है, जो नया एक प्रकार का ना इतिहास लेखन की जो प्रवृत्ति है उसके अंदर में क्रांति लाना, इतिहास लेखन के अंदर में क्रांति लाना, उसके लिए लियोपोल्ड रानके को जाना जाता है। इनकी जो है यहाँ पे रानकेवादी परंपरा करके भी अगर क्वेश्चन बन जाए तो भी आप इसी का आंसर लिखना है, क्योंकि कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। तो इनको अनुभववादात्मक इतिहास लेखन का जनक के तौर पे देखा गया कि इन्होंने जनक किया उसको उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में जर्मन इतिहासकार के तौर पे इनको जाना गया। साथ साथ में दोस्तों इन्होंने सर्वप्रथम नई परंपरा की शुरुआत करी, ठीक है, जिसके नई परंपरा की शुरुआत करी और इसके अंदर में क्या था मेनली ना, ये रानके की मान्यता थी कि इतिहासकारों को अतीत का अध्ययन करते समय वर्तमान पर केंद्रित सरकारों से बचना चाहिए, जो मतलब इम्पैक्ट पड़ता है ना वर्तमान और उसको जोड़कर देखते हैं उससे बचना चाहिए, ये मानना था रानके का। रानके ने यह भी कहा कि यह समझने की कोशिश करनी चाहिए कि जिस काल का अध्ययन कर रहे हैं उस काल के लोगों के लिए कौन कौन से मुद्दे महत्वपूर्ण हैं, ये हमें ध्यान रखना चाहिए। कई बार क्या होता है कि आप 21वीं शताब्दी की कोई टॉपिक को पढ़ रहे हो, ठीक है, मतलब आप लिख रहे हो 18वीं शताब्दी के टॉपिक को और पढ़ रहे हो 21वीं शताब्दी को, 21वीं शताब्दी में जी रहे हो, तो कहीं ना कहीं हमारा टॉपिक इससे इम्पैक्ट होता है, थोड़ा सा इम्पैक्ट होता है, क्योंकि हमारा माइंडसेट 21वीं शताब्दी का है। तो उसने कहा कि आप अगर 18वीं शताब्दी का कर रहे हो तो 18वीं शताब्दी के अंदर में आपको जाकर सोचना पड़ेगा, वहाँ पे उसके दिमाग को आपको उस हिसाब से डालना पड़ेगा कि आप 18वीं शताब्दी में, और उसके हिसाब से आपको चीज़ों को बनाना पड़ेगा, उसके हिसाब से इतिहास को लिखना पड़ेगा। ठीक है, रानके द्वारा कई सारी कृतियां भी लिखी गई, कई सारे बुक भी लिखे गए, जिसमें सबसे प्रमुख बुकों की मैं बात करूं तो the Ottoman and Spanish Empire, the Popes of Church, their Church and State, History of Reformation in Germany, इस तरह करके चार पांच बुकें और भी बहुत सारी बुकें लिखी गई रानके के द्वारा। ठीक है, तो रानके एक अनुभववादी थे और उनकी मान्यता थी कि केवल केंद्रित अनुभवों के माध्यम से ही ज्ञान की प्राप्ति होती है। जो ज्ञान होता है, आप एक अगर फोकस है आपका, एक जगह ध्यान रख के फोकस कर रहे हो, जिस पीरियड की आप बात कर रहे हो उस पीरियड में जी रहे हो, उसको अनुभव कर रहे हो, उसको एक्सपीरियंस कर रहे हो, then you can write your history. ठीक है, मतलब योर हिस्ट्री या फिर जो भी आप लिख रहे हो उसकी हिस्ट्री आप लिख पाओगे। ठीक है, इतिहास लेखन कर पाओगे, histography कर पाओगे, ये रानके की मानना था। यहाँ पे साथ साथ रानके ये भी कहते हैं कि इतिहासकार को अपनी कल्प कल्पनाशीलता अथवा अंतःप्रज्ञा का सहारा नहीं लेना चाहिए। कई बार क्या होता है कि इतिहासकार कल्पना करते हैं कि यार ये वाला घटना ऐसा घटा होगा, कल्पना नहीं करना चाहिए, जो प्रमाण है, जो साक्ष्य है, उसकी जांच पड़ताल करके उसके हिसाब से हमें करना चाहिए। उनका मानना था कि सभी स्रोत एक समान नहीं है, जो भी आपको प्रमाण मिलते हैं किसी जगह से वो सबकी वैल्यू एक जैसी नहीं है, एक समान नहीं है। ये भी रानके ने सवाल उठाया और कहा कि उसे वरीयता क्रम में रखना चाहिए, जो भी प्रमाण है ना उसको वरीयता क्रम में, जो इंपॉर्टेंट है सबसे ज़्यादा उसको सबसे पहले बताओ, उसके बाद उसके बाद ऐसे करके पूरा ये बताओ, तो वरीयता क्रम में रखना चाहिए इतिहास को, ये रानके के द्वारा बोला गया। ठीक है दोस्तों, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या आता है कि पश्चिम पश्चिम के पांच महत्वपूर्ण मार्क्सवादियों के इतिहासकारों के नाम लिखिए। ठीक है, किन्हीं दो लेखनों की चर्चा कीजिए। अब देखो यहाँ पे पांच पश्चिम के पांच महत्वपूर्ण मार्क्सवादियों के नाम लिखने की बात कर रहा है। दोस्तों ये वाला क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं, आप मुझे पता करके बताइए कि कौन कौन से पांच महत्वपूर्ण मार्क्सवादी इतिहासकार थे। ठीक है, कमेंट कीजिएगा, मैं जानना चाहूँगा कि ऑलमोस्ट हम दो दो साल से Ma History पढ़ रहे हैं, तो आपने कितने मार्क्सवादियों के नाम याद हैं आपको, तो आप कमेंट करके मुझे बताइएगा। और जो कि दो पे चर्चा कीजिए उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। मैं थोड़ा सा भारतीय यहाँ पे एंगल समझाता हूँ, बाकी वाला क्वेश्चन आपको खुद ही करना है। ठीक है, समझ में आता है। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, पीछे तीन साल से चार साल से ये एग्जाम में पुटअप किया जा रहा है और इस बार भी आ सकता है, ऐसा मुझे उम्मीद है मार्क्सवादी से रिलेटेड, क्योंकि पूरा पूरा एक चैप्टर ही है। तो क्वेश्चन जरूर सॉल्व कीजिएगा और इसका जो फर्स्ट पार्ट मैंने पूछा पांच मार्क्सवादी इतिहासकारों के नाम, वो कमेंट करके जरूर मुझे बताइएगा। ठीक है, आप चाहे किसी से ही पूछिए, अपने टीचर, अपने भाई बहन, गूगल कीजिए, जरूर बताइएगा कितने बच्चों को पता है, मैं भी जानना चाहूँगा।
तो फ्रेंड्स, इसके अंदर मैं भारतीय अगर मैं बात करूँ तो मार्क्सवादी इतिहास लेखन या ऐतिहासिक भौतिकवादी इतिहास लेखन मार्क्सवादी इतिहास लेखन को प्रभावित करता है। जो पूरी मतलब मार्क्सवादी इतिहास लेखन है ना, वो भौतिक अर्थव्यवस्था या जो भी उनकी आज के समय की जो चीज़ें हैं वो प्रभावित करता है, इम्पैक्ट करता है, ये हमें देखने के लिए मिलता है। ऐतिहासिक परिणामों को निर्धारित निर्धारण एवं सामाजिक वर्ग और आर्थिक बाधाओं का केंद्रीयता देखा गया मार्क्सवादी इतिहास लेखन के अंदर में। यहाँ पर अगर आप बात करोगे प्रमुख इतिहासकार या भारत के अंदर में मार्क्सवाद के जनक के तौर पे किसको जाना गया, तो दामोदर धर्मानंद को मतलब भारत के अंदर में जितने भी मार्क्सवादी इतिहास लेखन हुए उसके संस्थापक के तौर पे देखा गया। ठीक है, प्रमुख संस्थापक के तौर पर उनको माना गया दामोदर धर्मानंद को। दामोदर धर्मानंद कोसाम्बी ऐसा पूरा नाम उनका ये है। भारतीय संदर्भ में देखोगे कि कौन कौन से विद्वान आए, मार्क्सवादी इतिहासकार आए, ठीक है, तो कई सारे नाम हैं जिसमें अगर मैं प्रमुख नाम लूँ तो राम शरण शर्मा, रोमिला थापर, इरफान हबीब, द्विजेंद्र नारायण झा, के एन परिकर पनिकर, तो इस तरह से नाम है जिसमें से रोमिला थापर हो गई, अभी भी आपकी जीवित हैं, आप भी अभी भी कई सारे थीसिस उनके पढ़ोगे एमए के अंदर में, अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो आपको कई जगह पे उनका नाम आपको रोमिला थापर का देखने के लिए मिलेगा, जो मार्क्सवादी जो विचारधारा थी उससे प्रभावित थी और उसके उनका प्रभाव उनके लेखनों में भी देखने के लिए मिलता है। जितने भी मैंने अभी इतिहासकारों के नाम बताए जो भारतीय संदर्भ में है, चाहे राम शरण शर्मा का हो, रोमिला थापर का हो, इरफान हबीब का हो, ठीक है, द्विजेंद्र नारायण झा का हो, के एन पनिकर का हो, इन सभी के इतिहास लेखन में कहीं ना कहीं मार्क्सवादी इम्पैक्ट देखने के लिए मिलता है, मार्क्सवाद से प्रभावित विचारधारा में देखने के लिए मिलता है, जिसके कारण से भारतीय मार्क्सवाद के जनक के तौर पे सारे देखे जाते हैं जो भारतीय इतिहास के अंदर में मार्क्सवाद एंगल डालते हैं। साथ साथ में दोस्तों भारतीय मार्क्सवाद की बात करो तो भारतीय इतिहास लेखन में कई सारी दृष्टिकोण आई। सबसे पहले और प्रमुख दृष्टिकोण पे उभरकर जो हमारी आती है वो उपनिवेशवादी दृष्टिकोण की हम बात करते हैं, ठीक है, उपनिवेशवादी। उसके साथ साथ में अगली जो हमारी आती है राष्ट्रवादी, तो इनके अंदर में राष्ट्रवादियों के अंदर में ज़्यादा किताबें पुस्तकें या फिर उनके उस हिसाब से उतने ज़्यादा इतिहासकार देखने के लिए नहीं मिले, बहुत कम मिले। उपनिवेशवाद के अंदर में तो अंग्रेजी जो थे वो मिले और आज भी हम उनकी बुक्स पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो ये हमें देखने के लिए मिल जाता है। और तीसरा जो हमें मिलता है वो मार्क्सवादी विचारधारा का मिलता है। मार्क्सवादी विचारधारा कई बार तो ये देखा जाता है कि लेट भारत के अंदर में मतलब बहुत लंबे समय बाद मार्क्सवादी विचारधारा का एंटर हुआ भारत के अंदर में, पर फिर भी उसके जो इतिहास लेखन के अंदर में एक बड़ा इम्पैक्ट हमें भारतीय संदर्भ में दिखता है। ठीक है दोस्तों, ये मैंने आपको जो क्वेश्चन है बताया नहीं है, इसको क्वेश्चन का आंसर मैंने लिखवाया नहीं है, ठीक है, मैंने कुछ बोला नहीं इस क्वेश्चन के आंसर के लिए, आपको इसको खुद सॉल्व करना है, फिर मुझे बताना है कि पांच इतिहासकार कौन कौन से हैं। ठीक है, क्वेश्चन ऑफ द वीडियो मान लो, question of the question paper मान लो आप, और कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अच्छा लग रहा होता है कि जब आप रिस्पॉन्स कर रहे हो तो उसके हिसाब से फिर मुझे भी अच्छा लगता है कि हाँ यार चलो मैं पढ़ाया तो मज़ा आया। ठीक है, ये छठा क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, उपनिवेशी इतिहास लेखन की व्याख्या कीजिए। ठीक है, और इस विचारधारा से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण इतिहासकार उनके बारे में विवेचना कीजिए। अब उपनिवेशी इतिहासकार की हम बात करें कि उपनिवेशी इतिहास लेखन क्या है, तो उपनिवेशी मतलब क्या कि जब अंग्रेज हमारे यहाँ पे आए हुए थे, ठीक है, मतलब हम जब उनके गुलाम थे, तो उनके द्वारा भी इतिहास लिखा गया, हिस्ट्री हमारी लिखी गई, तो वो हिस्ट्री किस प्रकार की थी, उपनिवेशवादी हिस्ट्री क्या थी, उपनिवेशिक हिस्ट्री क्या थी, उसके बारे में बात करते हैं। तो उनके द्वारा भी ये माना गया कि 18वीं शताब्दी के अंदर में जब वो सारे थे, उससे पहले तक इतिहास लेखन ना के बराबर था। चार्ल्स ग्रांट आते हैं 18वीं शताब्दी के अंदर में, जिन्होंने अपने लेखों के अंदर में पहली बार इतिहास का जिक्र किया, इतिहास को पुट किया, उसके अंदर में डाला। ठीक है, उनकी जो बुक थी Observation on the state of society among the Asiatic subject of India, ठीक है, 1792 का ये उन्होंने बुक लिखा चार्ल्स ग्रांट ने, जिसके बाद भारतीय इतिहास का जिक्र होना शुरू हुआ। अंग्रेजों द्वारा भारतीय भारत के विषय में लिखन लेखन और उनके घमंड का आत्मविश्वास को दिखाता है। वो एक तरह से अपने आप को ना बहुत ज़्यादा सुप्रीम मानते थे, ठीक है, और उसके हिसाब से उन्होंने अपने लेखन के अंदर में उसको दर्शाया है कि भारत क्या है, निम्न कोटि का देश है, गरीब पिछड़ा हुआ देश है, ठीक है। वो मतलब अपने आप को सुप्रीम दिखाने की कोशिश करी, अपने आप को घमंड और आत्मविश्वास से भरा हुआ उनका पूरा लेखन देखने के लिए मिलता है। और आप आगे आओगे भारतीय इतिहास के अंदर में जब हम बात करेंगे, अंग्रेजों द्वारा जो लिखा गया उसके अंदर में जेम्स मिल का प्रमुख नाम आता है। इनके जो इतिहास की रचना थी वो कई जगह पे पढ़ा जाने लगा। जेम्स मिल के द्वारा हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया लिखा गया, जिसको तीन खंडों में विभाजित किया गया। पहले दो, पहला खंड के अंदर में भारतीय इतिहास के बारे में बताया गया, भारत के जिक्र किया गया। बाकी दो खंडों के अंदर में ब्रिटिश ब्रिटिश राज्य व्यवस्था के बारे में बताया गया। जेम्स मिल, जिनकी किताबों को कई सारे विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटीज पढ़ाई जा रही थी उस टाइम पे। जेम्स मिल की खास बात यह थी कि कभी उन्होंने भारत के अंदर में आए नहीं थे, और आए भी थे तो वो कभी भारत भ्रमण नहीं किया था, क्योंकि इतिहासकार क्या होता है कि अगर वो लिख रहा है तो एक रूम में बंद करके नहीं लिख सकता ना, वो उसको जानकारी होगा चीज़ों के बारे में, वो जाएगा, घूमेगा फिरेगा, उसके हिसाब से लिखना होता है कि भ्रमण करेगा तब उसको जानकारी मिलेगी, उसके हिसाब से वो इतिहास लिखेगा। पर जेम्स मिल ने एक रूम में बैठे बैठे लिख दिया था। रीज़न ये था कि जो भी अधिकारी थे, ब्रिटिश अधिकारी, उनसे जो भी वो सुनता था, जो भी देखता था, जो भी उनके प्रमाण कुछ जो भी लिखे जाते थे ना उनके द्वारा कुछ भी, तो उसके अकॉर्डिंग उसने अपना बुक लिखा था हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया का। जेम्स मिल जो नॉर्मली एक तरह से साम्राज्यवाद के प्रचारक के तौर पे थे, जिन्होंने अपनी बुक के अंदर में प्रसारित किया, अपने उसको प्रसार प्रचार करने का कोशिश किया है साम्राज्यवाद को। उसके बाद एक प्रशासनिक अधिकारी, ब्रिटिश शासक के प्रशासनिक अधिकारी एल्फिन्स्टन करके आते हैं, एल्फिन्स्टन करके आते हैं, जिन जो लिखते हैं history of Hindu and Mohammedans India, ठीक है, मोमडन इंडिया, ऐसे करके वो बुक लिखते हैं। कब लिखते हैं? तो ये अठारह सौ सत्तावन के आसपास में लिखा जाता है और कई सारे विश्वविद्यालयों के अंदर में इसको फॉलो किया जाता है और जेम्स मिल से कहीं ज़्यादा इनकी मान्यता प्राप्त होती है और ये एक ब्रिटिश अधिकारी होते हैं, प्रशासनिक अधिकारी होते हैं, जिसके कारण से भारतीय इतिहास के बारे में इनको अच्छा खासा जानकारी होती है और अच्छा खासा समय इन्होंने बिताया होता है। एल्फिनिस्टन के द्वारा एक और बुक लिखी जाती है जिसका नाम होता है हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश पावर, जिसके अंदर ब्रिटिश साम्राज्य का प्रचार प्रसार और उसकी शासन व्यवस्था के बारे में बताया जाता है। उसके बाद एक व्हीलर करके एक और इतिहासकार आते हैं। व्हीलर अठारह सौ छिहत्तर से, ठीक है, अठारह सौ सड़सठ से लेकर अठारह सौ छिहत्तर के बीच में हिस्ट्री ऑफ इंडिया को पांच खंडों में विभाजित करते हैं और पांच खंड तैयार करते हैं। हिस्ट्री ऑफ इंडिया कई इतिहासकारों द्वारा लिखा गया, ब्रिटिश इतिहासकारों द्वारा, और हर बार उसको नए एंगल के द्वारा प्रस्तुत किया गया। तो व्हीलर के द्वारा इसको वापस से लिखा गया जिसको हिस्ट्री ऑफ इंडिया कहा गया, ठीक है। इसको पांच भागों में विभाजित करके लिखा गया और अठारह सौ छियासी में survey of India under British rule वापस व्हीलर के द्वारा लिखा गया, जो बहुत इंपॉर्टेंट बुक के तौर पे साबित हुई। विस्टन स्मिथ भी आते हैं जो हिस्ट्री ऑफ इंडिया करके एक बुक लिखते हैं। कब लिखते हैं? तो उन्नीस सौ ग्यारह में लिखते हैं वो, और उन्नीस सौ ग्यारह से बीसवीं शताब्दी के मध्य तक ये भारतीय विश्वविद्यालयों के अंदर में पढ़ाया जाना शुरू हो चुका था। तो दोस्तों इस तरीके से आप औपनिवेशिक इतिहासकारों के बारे में जिक्र कर सकते हो, बता सकते हो। अगला क्वेश्चन में देखूँ यहाँ पे सातवां क्वेश्चन, तो इतिहास पर उत्तर आधुनिकता दृष्टिकोण का महत्व क्या है, ठीक है, उत्तर आधुनिकता किस तरह प्रकार से रहा, इसके बारे में हम जिक्र करते हैं। देखो उत्तर आधुनिकता की बात करोगे तो पूंजीवाद का एक विकसित रूप माना गया उत्तर आधुनिकता को, उत्तर आधुनिकतावाद पूरा आ जाता है। यहाँ पे इनके जो मेन विचारक थे अर्नल्ड टायबिन करके आ जाते हैं, अर्नल्ड टाई टायनबी टायनबी करके इनका नाम होता है, अर्नल्ड टायनबी। ये आधुनिकतावाद की परिकल्पना सबसे पहली बार करते हैं और इनको जनक के तौर पे देखा गया। इनकी जो बुक थी और स्टडी ऑफ हिस्ट्री, उसके अंदर में इसका जिक्र मिलता है। उन्नीस सौ अठारह से लेकर उन्नीस सौ उनचालीस के बीच में उत्तर आधुनिकता शब्द का सबसे ज़्यादा बार प्रयोग देखने के लिए हमें मिलता है। उत्तर आधुनिकता आज के समय में मतलब एक तरह से देखा जाए तो पूंजीवाद का एक विकसित रूप के तौर पर दिखाया गया था उस टाइम पर, ठीक है दोस्तों, ये समझ में आता है। ये वाला क्वेश्चन भी मैंने पहले बताया था, तो वहां से भी आप इसको देख सकते हो और समझ सकते हो, ईजी था। अगला क्वेश्चन आठवां क्वेश्चन आया था हमारा, भारतीय राष्ट्रवाद पर कैम्ब्रिज संप्रदाय के बारे में बताइए। कैम्ब्रिज ने क्या किस तरह से बोला उसके बारे में बात करते हैं। कैम्ब्रिज स्कूल, तो भारतीय राष्ट्रवाद को लेकर कैम्ब्रिज स्कूल के द्वारा, मतलब जो कैम्ब्रिज स्कूल के अंदर मैं सबसे पहले बात करूं तो एक स्कूल है जिसके अंदर में भारतीय इतिहास का जो दबदबा रहा, मतलब वो जो इतिहासकारों का समूह था, तो कैम्ब्रिज संप्रदाय के नाम से जाना गया, कैम्ब्रिज स्टडी अध्ययन के नाम से जाना गया, तो अलग अलग नामों से इसको जाना जाता है। कैम्ब्रिज स्कूल के नाम से भी क्वेश्चन बनकर आता है। जो प्रमुख भारतीय इतिहासकारों की बात करोगे कैम्ब्रिज स्कूल के, ठीक है, या फिर इतिहासकारों की बात करोगे तो Anil Seal, Gordon Johnson, Richard Gordon और डेविड ए वॉसकुक, ये प्रमुख नाम आते हैं जो कैम्ब्रिज स्कूल के थ्रू जाने जाते हैं। आधुनिक भारत और साम्राज्यवादी इतिहास लेखन का विकसित रूप कैम्ब्रिज स्कूल के सामने आया। उन्होंने सामने रखा कि किस प्रकार से साम्राज्यवादी का विकसित रूप है। एक प्रकार से इनकी जो विचारधारा थी वो साम्राज्यवादी से प्रभावित थी बहुत ज़्यादा, और उन्होंने साम्राज्यवादी विचारधारा को ही प्रस्तुत करने की कोशिश की। इसका अध्ययन स्वतंत्र, मतलब स्वतंत्र जो कैम्ब्रिज स्कूल है वो नॉर्मली तो अध्ययन स्वतंत्र भारत के अंदर में कर रहा था, पर जो उसके लेखन है वो अभी भी औपनिवेशिक लेखन के तौर पे देखने के लिए मिलते हैं। इसका रीज़न ये था कि कैम्ब्रिज स्कूल के अंदर में जितने भी पत्रकार थे वो ज़्यादातर औपनिवेशिक टाइम पीरियड के पत्रकार थे, ठीक है, उनके द्वारा इम्पैक्टफुल थे, ठीक है, उनके से प्रभावित थे, ठीक है, जिसके कारण से हमें ये चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। 1960 के दशक में जॉन गलाघर के द्वारा उनके छात्रों को अनिल सील के अध्ययन में एक मतलब एक स्कूल की आधारशिला रखी, ठीक है, और ये सील भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अभिजात वर्गों के आपसी प्रतिस्पर्धा और संघर्ष के रूप में दर्शाया गया। यहाँ पे जो ये पूरा था ना, ये जो मतलब कैम्ब्रिज स्कूल है वो भारतीय वर्ग संघर्ष किस प्रकार से हो रहा था, ठीक है, औपनिवेशिक सत्ता किस प्रकार से चल रही थी, ठीक है, साम्राज्यवाद का विस्तार किस प्रकार से हुआ, उसके पक्ष में रहकर यहाँ पर ये सारी चीज़ें दिखाने की कोशिश की गई इसके अंदर में, ठीक है दोस्तों, समझ में आता है। ये वाला क्वेश्चन भी पीछे रिपीट हुआ था तो आप वहाँ से भी देख सकते हो, अच्छे से समझ सकते हो। नोवा क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन हम लेकर चले तो सबाल्टर्न शब्द से आप क्या समझते हैं? ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। कल मैंने इसका आपको करवाया था, एक अलग से टॉपिक वाइज आपको सबाल्टर्न अध्ययन करवाया था। सबाल्टर्न अध्ययन है क्या? तो मान लो एक पत्रिका है, मैगजीन है, जिसमें कुछ इतिहासकार जुड़े हुए हैं, जिसे हम सबाल्टर्न अध्ययन या सबाल्टर्न स्टडीज, मतलब इतिहासकारों के द्वारा एक समूह को हम ये बोलते हैं। इसके अंदर में नॉर्मली भारतीय राष्ट्रवाद की आलोचना की गई, ठीक है, और भारतीय राष्ट्रवाद को लड़ाकू स्वभाव का यहाँ पे बताया गया। यहाँ पे प्रमुख जो इतिहासकार आते हैं सबाल्टर्न अध्ययन के अंदर में, रंजीत गुहा सबसे प्रमुख इतिहासकार के तौर पे जाने जाते हैं। रंजीत गुहा द्वारा भारतीय इतिहासवाद के अंदर में, भारतीय राष्ट्रवाद या भारतीय इतिहास लेखन के अंदर में कहा जाता है कि भारतीय इतिहास लेखन के अंदर में भारतीय राष्ट्रवाद जो है वहां पर कुलीनता का दबाव मिलता है, कुलीन वर्ग का दबाव मिलता है, ठीक है, मतलब कुलीन वर्ग, उच्च वर्ग का ही दबदबा था भारतीय राष्ट्रवाद के अंदर में, ये रंजीत गुहा द्वारा उठाया जाता है। और इतिहास लेखन की बात करते हैं कि भारतीय इतिहास लेखन के अंदर में निम्न वर्ग अर्थात जनता क्या है, अब्सेंट है, अनुपस्थित है, ये रंजीत गुहा द्वारा बोला गया। उनके थ्रू कहने का मतलब ये बनता था कि जो भारतीय इतिहास आप स्टडी करते हो उसके अंदर में उच्च वर्ग तो है, कुलीन वर्ग का तो हम जिक्र करते हैं, कुलीन वर्ग के बारे में तो पढ़ते हैं, पर जो निम्न वर्ग है वो है ही नहीं इतिहास लेखन के अंदर में, ये रंजीत गुहा द्वारा यहाँ पे बताया गया, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे आप पढ़ सकते हो सबाल्टर्न अध्ययन के बारे में, ठीक है। अगर कहीं पे कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। ये वाला वीडियो यहीं पे खत्म होता है। एंड फ्रेंड्स, आप सभी से मैं उम्मीद करता हूँ आप अपना प्यार दोगे इस वीडियो पे, लाइक शेयर सब्सक्राइब करोगे, अपने दोस्तों तक पहुँचाओगे, वीडियो के लिंक शेयर करोगे, ठीक है। और जो भी स्टूडेंट्स हैं Ma History के आपके आसपास में, उन सभी स्टूडेंट्स तक ये वीडियो दो, जिससे वो अपना अच्छे से प्रिपरेशन कर सके, अच्छे से नंबर ला सके। और लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने का प्रॉफिट ये होता है कि आप अच्छे नंबर गेन कर सकते हो, क्योंकि हमें एक आइडिया मिल जाता है कि क्वेश्चन पैटर्न क्या होता है, किस तरह से पूछा जा रहा है। तो अभी तक हमने दो क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर चुके हैं, नौ नौ अट्ठारह क्वेश्चन को हमने सॉल्व किया है। अट्ठारह में से मान लो दो तीन क्वेश्चन तो आपके पक्के हैं कि आपके एग्जाम में रिटर्न वापस से आ सकते हैं, पूछे जा सकते हैं, रिपीट हो सकते हैं। तो अच्छे से अपना स्टडी कीजिएगा और आप सभी से उम्मीद करता हूँ कि आप अपना प्यार हमारे चैनल The e nub को देंगे। एंड रिक्वेस्ट है दोस्तों आप सभी से कि अगर आप चाहें तो ज्वाइन बटन कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं हमारे The e nub चैनल को, जिससे ज्वाइन करने से आपके कुछ बेनिफिट है। आप डायरेक्टली मुझसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ठीक है, डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट करके बात कर सकते हैं। तो आप सब्सक्राइब के बगल में एक ज्वाइन बटन है जहाँ पर छोटा सा पेमेंट करके उनतीस से तीस रुपये का पेमेंट करके आप ज्वाइन कर सकते हैं मंथली फ़ी के तौर पर, और आपको उससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा इन फ्यूचर। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.